हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। बेटा आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Skosalia education में। और आज हम कर रहे हैं हमारी फोर्थ क्लास की English का seven chapter King Midas and his daughter. तो हमने लेसन भी रीड कर लिया है, कुछ इसकी एक्सरसाइज हमने कर ली है। अब करते हैं उससे आगे। तो हम करते हैं आज ग्रामर पोर्शन, और ग्रामर में है fill in the blanks with the preposition given below. नीचे प्रीपोजिशंस दी हुई हैं और सेंटेंस दे रखे हैं, इन सेंटेंसेस में प्रीपोजिशन भरनी है, किस सेंटेंस में कौन सी प्रीपोजिशन आएगी। तो चलो शुरू करते हैं। पहला अपने पास है, अपने पास है the chair is made wood. तो यहाँ पे क्या आएगा, इन आएगा, एट आएगा, ऑन है क्या, तो बनी हुई है किसकी, यानी कि ऑफ। तो यहाँ पे आएगा मेड ऑफ, ऑफ आएगा। अगला अपने पास है sentence everything turned gold into, यहाँ पे आएगा अपने पास into. A strange man came the king's palace. तो ऊपर जो दे रखी इन्हीं में से हमें भरना है into, from, to, with, in क्या, तो यहाँ पे आएगा came to the king's palace, कि राजा के महल में एक स्ट्रेंजर आया। I get up six o'clock daily, तो गेट्स अप के साथ आएगा एट, कि मैं डेली छः बजे उठता हूँ। My daughter will come on Monday, यहाँ एट नहीं आएगा, ऑन आएगा, on Monday. The jug is filled with water, यहाँ पे इन, ऑन, एट, फ्रॉम ये नहीं आएगा, यहाँ आएगा with. Jug is filled with water. I study dash class fourth, तो I study in class fourth, class में पढ़ता हूँ। इनटू और इन, इनटू होता है कि कोई चीज़ मोशन में हो तब इनटू बदल जाए, और इन होता है जो पहले से ही है। तो यहाँ पे क्लास है, क्लास में पढ़ रहा है, तो यहाँ आएगा I study in class fourth. ठीक है, अब आगे क्या कह रहा है, ये कह रहा है circle verbs in the first paragraph of the story and use any five of them to make your own sentence. तो फर्स्ट पैराग्राफ हमें देखना है, हमारा जो लेसन है इसका पहले पैराग्राफ में जो जो वर्ब आई हैं हमें वो देखनी है और हमें फिर उसमें सर्कल करना है और उन्हीं वर्ब्स को हमें यूज करके सेंटेंस बनाना है। ये मैंने अपने लिए थोड़ा जल्दी के लिए बना दिए हैं कि ताकि फिर टाइम नहीं लगेगा, वीडियो बनाने में ज़्यादा समय लगेगा, इसलिए मैंने लिख रखे हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं अपना पैराग्राफ। तो देखो अपने पास ये पहले शुरू का ही जो पैराग्राफ है ये है King Midas लिव्ड, लिव, तो यहाँ पे लिव पे हमने कर दिया है, सर्कल करेंगे हम यहाँ पे।
लिव मीन्स रहना, ये लिव्ड हो गया। और अब आगे है ruled on a long long time ago, तो लिव्ड रहता था और रूल्ड शासन करता था, तो हमने दोनों पे सर्कल कर दिया, दोनों ही वर्ब हैं। आगे क्या आएगा, things that he loved, love, love means प्यार करना, यहाँ पे भी सर्कल कर दिया। One was his lovely daughter and the other was gold, he had rooms fill, fill means होता है भरना, फिल्ड भरा, बट ही नेवर या सेटिस्फाइड और वांटेड, तो चाहे सेटिस्फाई के लगा दो और चाहे वांटेड के लगा दो। तो मैंने ये फाइव लगा दिए हैं, यहाँ पे सर्कल कर लिए हैं फाइव वर्ब्स के। अब इनको हम यूज करेंगे अपने सेंटेंसेस में। तो यहाँ देखो, पहले सबसे पहले हमने सर्कल किया था लिव, तो यहाँ मैंने सेंटेंस बनाया है I lived here for a long time, मैं लंबे समय से यहाँ रह रहा हूँ। या once there was a a farmer lived in a village. इस तरह से कोई भी आप एक सेंटेंस बनाओगे जिसमें लिव्ड आए। अगला हमने वर्ब को सर्कल किया था, अगली वर्ब जो थी जिसको हमने सर्कल किया था वो क्या थी, रूल्ड। तो यहाँ पे ब्रिटिश रूल्ड ओवर इंडिया, अंग्रेजों ने भारत पर शासन किया। फिर है love, I love to play in my childhood, बचपन में मुझे खेलना बहुत अधिक पसंद था। फिल, फिल मीन्स भरना, आई फिल्ड विद जॉय, मैं, मैं बहुत खुश हुआ या मैं खुशी से भर गया। Boy wanted to play with puppy, बच्चा लड़का पपी के साथ खेलना चाहता था, वांटेड मीन चाहता था। तो ये वही वर्ब्स हैं जो हमने वहाँ पे सर्कल की हैं और इनको अपने सेंटेंस हमने बनाए हैं इनको यूज करते हुए। तो आप चाहे तो ये सेंटेंस लिख लेना या फिर अपनी तरफ से कोई और सेंटेंस आप बना लेना, ठीक है। अब आगे है look at the following sentences, नीचे सेंटेंस दे रखे हैं, कह रहा है कि उसको देखो। King Midas thank the stranger, King Midas ने स्ट्रेंजर का थैंक्स किया। In the above sentence the word in italic, italic ये वाला जो इस तरह से लिखा हुआ है, the stranger is object and verb thank. तो यहाँ King Midas क्या है, सब्जेक्ट है, द स्ट्रेंजर ऑब्जेक्ट है और थैंक जो वर्ब है वो है वर्ब है, ठीक है। तो इसी तरह से और नीचे सेंटेंस दे रखे हैं, इनमें बता रखा है लीला रीड्स न्यूज़पेपर, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट क्या है, ऑब्जेक्ट न्यूज़पेपर है, लीला सब्जेक्ट है और रीड्स वर्ब है। तो इन सेंटेंसेज में ऐसे ही सारे हम देख लेंगे कि ऑब्जेक्ट कौन सा है, सब्जेक्ट कौन सा है और वर्ब कौन सी है। जो कोई काम कर रहा है या बोल रहा है वो तो होता है सब्जेक्ट, और जिसके बारे में कुछ कहा जा रहा है या जिससे काम कर रहा है वो होता है ऑब्जेक्ट। और क्या काम हो रहा है उस शब्द को हम कहेंगे वर्ब, जिससे हमें ये पता चले कि कोई भी क्या काम हो रहा है। जो वर्ड हमें ये बताएगा कि इससे ये काम हो रहा है, कोई काम के करने का पता चलता है, उसको हम कहते हैं वर्ब। तो इसी तरह से अगले सेंटेंस में एप्पल्स, ये तो है क्या बताओ, ऑब्जेक्ट, और लाइक्स है वर्ब, और राहुल है सब्जेक्ट। इन सेंटेंसेस में ऐसे ही है ये, ठीक है। अब आगे क्या करना है, read the following sentences and complete the table given below, one has done for you. तो नीचे जो सेंटेंस दे रखे हैं कहला कि इनको रीड करो और फिर आगे एक टेबल है वो हमें फिल करने हैं। तो सबसे पहले अपने सेंटेंस रीड कर लेते हैं।
पहला सेंटेंस है आई फ्लाई ए काइट, मैं पतंग, एक पतंग उड़ाता हूँ। सेकंड अपने पास है my grandmother reads the Gita, मेरी दादी जी गीता पढ़ती है। अगला सेंटेंस है माय मदर कुक्स फूड, मेरी माता जी खाना बनाती हैं। आई लाइक फ्रूट, मैं फलों को पसंद करता हूँ, यानी कि मुझे फल पसंद हैं। I am writing a letter. अगला अपने पास है the teacher is teaching English, they are playing kho kho. और आठवां अपने पास है वी सिंग सॉन्ग्स, हम गाने गाते हैं। The gardener is watering the plants, माली पौधों को पानी देता है। तो ये हमने सेंटेंस देख लिए हैं। अब चलो आगे टेबल देखते हैं।
तो देखो टेबल में क्या क्या लिखना हमें, यहाँ पे सब्जेक्ट, यहाँ पे वर्ब और यहाँ ऑब्जेक्ट। तो शुरू का जो अपना सेंटेंस है वो क्या है, आई फ्लाई ए काइट। तो यहाँ पे सब्जेक्ट आई है, वर्ब क्या है इसमें फ्लाई, और ऑब्जेक्ट है ए काइट। इसी तरह अगला सेंटेंस अपने पास है my grandmother reads the Gita. तो सब्जेक्ट क्या हो गया, my grandmother, reads verb है और ऑब्जेक्ट अपना है गीता। इसी तरह अगला सेंटेंस अपने पास है third, my mother cooks food. My mother मेरी मम्मी, तो माय मदर यहाँ पे सब्जेक्ट है क्योंकि वो खाना बनाने वाली है ना, कौन है काम करने वाला, माय मदर। तो वो जो काम करने वाला होता है वो होता है सब्जेक्ट। तो माय मदर सब्जेक्ट, क्या काम कर रही है, खाना बना रही है, कुक्स, तो ये हो गया वर्ब। और क्या पका रही है, ऑब्जेक्ट हो गया वो, ये अपने पास है फूड, खाना बना रही है तो फूड अपना हो गया ऑब्जेक्ट। इसी तरह फोर्थ सेंटेंस अपने पास है आई लाइक फ्रूट, तो आई लाइक फ्रूट, मैं फ्रूट पसंद करती हूँ, फल पसंद करती हूँ। तो पसंद करने वाला कौन है? मैं हूं ना, तो यहाँ आई सब्जेक्ट हो गया, वर्ब हो गया पसंद करना लाइक, और क्या पसंद करते हैं? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है अपने पास? है फ्रूट। अगला सेंटेंस अपने पास है I am writing a letter. I am writing a letter, मैं पत्र लिख रही हूं या लिख रहा हूं। तो लिखने वाला कौन है? मैं, आई, तो आई हो गया सब्जेक्ट, और क्या लिखा जा रहा है? पत्र, ये अपना हो गया ए लेटर ऑब्जेक्ट। और लिखने का क्या काम की क्या हो रहा है, क्या काम हो रहा है यहाँ पे? लिखना, तो यहाँ हो गया एम राइटिंग, ये अपना हो गया वर्ब। इसी तरह से आगे के सेंटेंसेस में भी तुम बना लोगे। मैंने यहाँ पे टेबल में लिखा हुआ है, पहले आप अपने स्वयं के लिखोगे और फिर मेरे जो लिखी हुई है टेबल में उनसे मिला लोगे कि आपने सही लिखा है या नहीं लिखा। इस तरह से सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट अलग-अलग आप लिखोगे, ठीक है। तो आज की वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं, आगे का पोर्शन करेंगे अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और कुछ भी समझ में नहीं आए तो कमेंट बॉक्स में लिख देना। साथ साथ ही हमारा दूसरा चैनल है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लेना, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। Thank you.